नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। तो बिहार दूसरे चरण की भर्ती आ चुकी है, तो सभी लोग तैयार हो जाएं। और कब से भरे जाएंगे फॉर्म, Exam Pattern क्या होगा, Syllabus क्या होगा, एग्जाम आपका जल्द ही जल्द कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो सबसे तेज रफ्तार बुलेट ट्रेन पकड़ चुकी है बिहार सरकार। तो जिन्हें भी बिहार में जॉब लेना है, टीचिंग जॉब लेना है, बीएड बीटीसी वाले जितने हैं सब लोग कमर कस लें और अपनी तैयारी जिस भी रिदम से आप कर रहे थे पहले फेज में, जो लोग चूक चुके हैं, जो खासकर बीएड वाले बच्चे थे या आप नौ दसवीं में स्टेट नहीं दिए थे, तो अभी इसे पहले आपका स्टेट का भी एग्जाम हुआ है, तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आ गई है आपके पास टीजीटी पीजीटी वालों के लिए भी और छह से आठ वाले बच्चों के लिए भी जो आप टीचर बनना चाहते हैं। तो एक बम्पर भर्ती आपको सेकेंड फेज में भी देखने को मिलेगी। कब से ये फॉर्म आपके ऑनलाइन होंगे, कितनी भर्ती हैं, किस वाले में, जैसे अगर हम बात करें छह से आठ की, तो यहां पर ध्यान दीजिए कि जो छह से आठ है वो टोटल 16,140 पद है। ठीक है, कितनी है, 16,140 पद छह से आठ वालों के लिए है। और नौ से दस के लिए अगर हम बात करें तो यहां पर 18,877 पोस्ट है। माध्यमिक विद्यालय वर्ग नौ से दस के विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए, विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए 270 है और उच्च माध्यमिक विद्यालय 11 से 12 के लिए 18,577 है। अभी 6 से 8 और कुछ वैकेंसी रोकी गई है, इसका मतलब टोटल ओवरऑल देखा जाए तो 6 से 8 में 36,000 के अप्रॉक्स भर्ती थी, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि कुछ थर्ड फेज में भी आप लोगों को मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर ध्यान दीजिए 234 आपके ये पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत ये जो भर्ती है ये 234 आपके 6 से 8 में है और टीजीटी 9 से 10 में आपके 248, 403 ये है और प्रधान अध्यापक के कुल 31 पद है। तो इन सभी ऑलमोस्ट आपका यहां पर देखा जाए तो 50 प्लस आपके अप्रॉक्स जा रहे हैं। इन सभी पर भर्तियां स्टार्ट हो जाएंगी। फॉर्म भरना आपका 5 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा और दिसंबर में आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा और जनवरी तक आपके घर में ज्वाइनिंग लेटर पहुंच जाएगा। तो इससे तेज क्या हो सकता है। तो जो लोग भी अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, किसी कारणवश बीएड को मौका नहीं दिया गया था, प्राइमरी में उनको बाहर निकाला गया, तो 6 से 8 में उनको अच्छा मौका है। बीएड बीटीसी दोनों के लिए है एक बेहतरीन मौका, आप यहां पर बिहार में शिक्षक बन सकते हैं। अब रही बात कि Syllabus और Exam Pattern क्या होगा, तो 9, 10, 11, 12 का एग्जाम हुआ है, Syllabus और पैटर्न 9, 10, 11, 12 का सेम रहेगा।
अब यहां पर देखिए क्या है, थोड़ा सा चेंजेस किया गया है यहां पर परीक्षा का विषय में। यहां पर जो पहला था एक पेपर आपका लैंग्वेज वाला अलग था, ठीक है, लैंग्वेज का पेपर अलग था, उसके बाद से आपका सब्जेक्ट वाला और जो सामान्य पेपर होता था वो अलग शिफ्ट में हुआ था। तो यहां पर इन्होंने क्या किया, कहा पेपर एक ही होगा और इस पेपर में आपके टोटल अगर देखा जाए तो 30 अंक का आपका जो भाषा है जो क्वालिफाइंग होगा, ये क्या होगा, साफ साफ लिखा है, ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा। और सामान्य अध्ययन के 40 अंक ये आपके पहले भी था, और 80 जो आपके सब्जेक्ट होंगे, जिस भी सब्जेक्ट के आप टीचर 6 से 8 में हिंदी है, साइंस है, मैथ है, किसके बनना चाहिए, सोशल साइंस के है, तो उनसे प्रश्न रहेगा। ऐसे ही क्लास 9 10 11 12 इन सब में जो आप सब्जेक्ट आपका स्पेसिफाई रहेगा वो आपका 80 मार्क्स होगा। और यहाँ पे 40 अंक का आपका जो सामान्य अध्ययन वाला पार्ट है और ये क्वालिफाइंग है, तो टोटल ये पेपर आपका एक ही होगा। एक ही पेपर में अगर आठ चार बारह तीस डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा आपका ये, ठीक है। पहले जो पेपर एक अलग से कराते थे वो अब इस बार नहीं होगा, लैंग्वेज वाला ये पेपर एक ही साथ कंबाइन हो जाएगा। यहाँ पे जैसा जैसे जो रहेंगे उनके हिसाब से उनका सब्जेक्ट रहेगा, 6 से 8, 9 से 10, 11 से 12, उनका उसी अकॉर्डिंग सब्जेक्ट रहेगा एग्जाम जिस दिन पड़ेगा तो, ठीक है, यही है। अब यहां पर ध्यान लीजिए आवेदन जो होंगे आपके, ठीक है, ये स्टार्ट कब से हो रहे हैं कि यहां पर देखिए निबंधन एवं भुगतान प्रारंभ करने की तिथि पांच ग्यारह दो से लेकर चौदह ग्यारह तक रहेगा। विलंब शुल्क के साथ भुगतान करने की अंतिम तिथि सत्रह ग्यारह रहेगी और ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि जो होगी वो दस ग्यारह दो हजार तेईस से, मतलब दस तारीख से आपका एप्लीकेशन फिल होना स्टार्ट हो जाएगा और 25 तारीख तक रहेगा। लास्ट डेट आपका यह है फॉर्म फिल करने का। और दिसंबर में आपको बोला ही गया है एग्जाम हो सकता है थोड़ा सा यहाँ लेट हुआ, 3 तारीख बोला गया था तो अब 5 तारीख से प्रोसीजर 10 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। तो ओवरऑल एक देख सकते हैं कि एग्जाम भी अगर बहुत भी खसकेगा तो आपका जनवरी तक जाएगा, ठीक है, दिसंबर लास्ट या जनवरी तक आपका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। लास्ट तक दिसंबर मतलब जनवरी और फरवरी फर्स्ट वीक में आपको कहीं ना कहीं रिजल्ट आके और मार्च तक आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, फरवरी लास्ट मार्च तक आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पर Syllabus की बात करें अगर आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में Syllabus की जो बात की गई है तो Syllabus में यही बोला गया है कि भैया आप एनसीईआरटी और एससीईआरटी को जो आपका स्टेट वाला बोर्ड है इसको फॉलो करिए, इसी के अकॉर्डिंग आपका जो दिया गया है पाठ्यक्रम वही रहेगा, लेकिन लेवल आपके क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग रहेगा। जहां पर ग्रेजुएशन मांगा है वहां पे ग्रेजुएशन स्तर हो सकता है, जहां पोस्ट ग्रेजुएट मांगा है वहां पे पोस्ट ग्रेजुएशन के क्वेश्चन आपके रहेंगे। तो ओवरऑल जो पिछला पेपर हुआ है आप 9 10 11 12 का तो देख ही सकते हैं कि उसका लेवल क्या रहा है सब्जेक्ट में और सामान्य अध्ययन वाले पार्ट में क्या रहा है।
बाकी छह से आठ में ये पहली बार कंडक्ट होने रहा तो उसके अकॉर्डिंग नौ से दस, ग्यारह, बारह के अकॉर्डिंग थोड़ा सा यहाँ पे लो लेवल रहेगा इसके सब्जेक्ट वाले भी और सामान्य वाले में भी। सामान्य ऑलमोस्ट सेम ही चीजें रहती हैं, बहुत ज्यादा नहीं होगा। तो जितने लोगों को भी तैयारी करना है एकदम जुड़ जाइए, जितने लोग भी आप तैयारी कर रहे हैं अपना सब्जेक्ट स्ट्रांग रखिए। और ये भी बताया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में, अगर किसी बच्चे का मार्क्स सेम आ जाता है तो उस केस में मान लो अगर कट ऑफ डिसाइड की गई और सेम पे है बच्चा, तो वहां पर जो केस लिया जाएगा वो विषय में देखा जाएगा कि बच्चे ने कितना स्कोर किया है, ठीक है, इसके बिहाफ पर उसकी जो है उसे चयन किया जाएगा अगर वो लास्ट स्टेज पे रहता है तो। तो इस बातों को ध्यान रखिएगा, अपनी तैयारी जारी रखिए। रही बात कि Qualification क्या है, इसके लिए पर मैंने एक वीडियो बना रखा है, वहां से आप अपनी वीडियो देख लीजिएगा। सबसे मोटा मोटा मैं ये बता दूं कि आप सभी को देखिए छह से आठ के लिए जिनको भी एलिजिबिलिटी है तो छह से आठ के लिए आपका क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए, और ग्रेजुएशन के साथ आपका या तो बीएड हो या बीटीसी हो, ठीक है, दोनों आपका चलेगा। बीएड बीटीसी जैसे डिप्लोमा डीएलएड इसको आज के समय में बोलते हैं, ये आपका होना जरूरी है, ग्रेजुएशन बीएड बीटीसी। आप उसके बाद आपका सीटेट या बीटेट, दो बिहार में टेट होता है, दूसरा पेपर कौन सा पेपर, सीटेट का दूसरा पेपर या बिहार टेट का दूसरा पेपर आपको पास होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद से अगर हम बात करें यहाँ पे नौ से आपके दस वाले में, यहां पर आपका सिर्फ बीएड चाहिए, ठीक है, बीएड चाहिए, और ग्यारह से बारह में भी आपका क्या चाहिए, बीएड ही चाहिए। और यहां पर जो पात्रता परीक्षा है वो आपको क्या चाहिए, स्टेट पेपर वन चाहिए, और यहां पे स्टेट पेपर टू चाहिए, ठीक है। अब जो पेपर ये स्टेट का दिए होंगे वही भर सकते हैं, क्योंकि अभी अगर बोले एक महीना पहले ही, एक डेढ़ महीना पहले ही आपका स्टेट का पेपर रिजल्ट भी आया, काफी बच्चे पास भी हुए हैं। तो जिस जिस सब्जेक्ट का स्टेट हुआ है और आप पास हैं स्टेट पेपर वन पेपर टू, तो आप नौ दस और ग्यारह बारह के फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले वाले फर्स्ट फेज में काफी बच्चे इसलिए नहीं भर पाए थे क्योंकि वो स्टेट का पेपर नहीं दिए थे, दो हज़ार उन्नीस के आसपास हुआ था, तो उसके बाद कभी स्टेट हुआ नहीं, तो इससे वंचित रह गए थे फर्स्ट फेज से। लेकिन अब सेकंड फेज में, इसीलिए फर्स्ट फेज का अगर कट ऑफ देखा जाए नौ दस और ग्यारह बारह का, बहुत ही मिनिमम कट ऑफ गया है, ठीक है, बहुत कम प्रयास में बच्चे जो है सेलेक्ट हो गए हैं। तो इस बार आपका थोड़ा कंपटीशन भी अगर बोला जाए इस लेवल पे भी अच्छा खासा रहेगा, क्योंकि अब स्टेट क्वालिफाई वाले बच्चे ज्यादा हैं। अब बाकी यहाँ पर तो सीटेट सेकंड पेपर जिनका जिनका क्वालिफाई होगा वो मान्य होगा। बाकी ये नहीं बताया गया कि अभी सीटेट जो जनवरी में होने वाला वो वाले अपीयर होंगे कि नहीं। जैसे इसका कोई क्लेरिफिकेशन मिलता है जरूर मैं आपको बताऊंगा। कोई आपके सवाल हो, कोई प्रश्न हो, जो भी रिलेटेड कोई भी प्रश्न आपके हैं तो आप जरूर कमेंट में पूछिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।